हेलो क्यूटीज़, आज हम बात करने वाले हैं Extraordinary Attorney Woo के एपिसोड सिक्स की। एपिसोड स्टार्ट होता है एक नॉर्थ कोरियन मदर अपनी बेटी को एक ऑर्फनेज में छोड़ के जा रही होती है। उस अनाथ आश्रम के चार्ज में जो लेडी थी उससे भी कह देती है कि मेरी बेटी को यहीं पे रखना, जैसी मैं प्रिजन से छूट के आऊँगी मैं अपनी बेटी को यहाँ से ले जाऊँगी। नॉर्थ कोरियन मदर जिसका नाम था ह्यांग सिम, वो एक रॉबरी के केस में जेल जाने वाली थी क्योंकि रॉबरी करते टाइम पे उन्होंने किसी को इंजर्ड भी कर दिया था। तो इस केस को लेके सुयुन बहुत ज़्यादा पैशनेट थी, इसीलिए अटॉर्नी जुंग young woo को भी चोई सुयुन के साथ भेज देते हैं कि तुम थोड़ा सुयुन को काम डाउन कर देना क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा इमोशनल हो रही है इस केस के चक्कर में। फिर दिखाते हैं चोई सुयुन और young woo डिटेंशन सेंटर में जाते हैं हैंग सिम से मिलने, जहाँ पे वो अपनी स्टोरी सुनाती है कि पाँच साल पहले वो नॉर्थ कोरिया से भाग आई थी साउथ कोरिया में और उसके कुछ पैसे थे एक ब्रोकर पे, बट उस ब्रोकर ने कहा कि तुम वो सारे पैसे एक ली सुन युंग नाम की लेडी है उससे ले लेना, मेरे पैसे उस पर हैं तो तुम डायरेक्ट उस लेडी से ले लेना। तो वो पैसे लेने के लिए हैंग सिम अपनी फ्रेंड जियोंग हुई के साथ उस लेडी के घर में जाते हैं और उसके घर में उसे काफ़ी टफ तरीके से बातचीत करते हैं कि हमारे पैसे हमें वापस लौटा दो और ये वगैरह, और उसके घर में तोड़ फोड़ कर देते हैं क्योंकि वो लेडी पैसे दे नहीं रही थी और इस चक्कर में काफ़ी शोर हो रहा था वहाँ पे। तो उस घर की जो लैंड लेडी थी वो पुलिस को फ़ोन कर देती है कि फिर से हमारे घर में शोर मच रहा है। और जब वहाँ पे पुलिस आती है, जियोंग हुई तो पकड़ी जाती है और उसको चार साल की सज़ा भी मिलती है, मगर हैंग सिम वहाँ से भाग गई थी क्योंकि उसको अपनी बेटी की बहुत ज़्यादा फ़िक्र थी। उस टाइम पे उसकी बेटी बहुत छोटी सी थी और क्योंकि वो नॉर्थ कोरिया से भाग के यहाँ पे आई थी तो उसकी यहाँ पे कोई फैमिली भी नहीं थी, तो वो अपनी बेटी को ऐसे कहीं पे छोड़ नहीं सकती थी। तो इसलिए उसने सोचा कि जब मेरी बेटी थोड़ी बड़ी हो जाएगी तो मैं अपने आप को अपने आप ही पुलिस के हवाले कर दूँगी। और अब वो उसने अपने आप को पुलिस के हवाले कर ही दिया था। वो young woo चोई सी उनसे कहती है कि अब वो आराम से है और बस इतना हो जाए कि जल्दी से वो अपना प्रेजेंट टाइम ख़त्म करे और अपनी बेटी के साथ अपनी न्यू लाइफ स्टार्ट करे। वो कहती है कि मुझे भी मेरी फ्रेंड की तरह चार साल की जेल हो जाए तो भी चलेगा, मगर young woo बहुत ज़्यादा उसके लिए पैशनेट हो गई थी। वो कहती है नहीं, हम ये एक्सेप्ट नहीं करेंगे, हम प्रोबेशन के लिए फ़ाइट करेंगे। मगर जब अटॉर्नी जंग young woo की बात सुनते हैं तो वो उससे कहते हैं कि प्रोबेशन पीरियड के लिए सज़ा कम से कम तीन साल से कम की होनी चाहिए, मगर इस केस में हम कम से कम सज़ा तीन साल और छः महीने की प्लीड कर सकते हैं। इसके बाद दिखाते हैं young woo और चोई सी यून उस पब्लिक डिफेंडर से मिलते हैं जिसने चार साल पहले ये केस लड़ा था। उससे सारा केस डिस्कस करते हैं और वो ये भी मेंशन करता है कि जिस औरत पे हमला हुआ था उसकी कितनी ज़्यादा चोट वगैरह थी, और वो ये भी बताता है कि जिस डॉक्टर ने उसके सब कुछ के चेकअप वगैरह किया था वो नॉर्थ कोरियंस डिफेक्टर्स के काफ़ी ख़िलाफ़ ही है, मतलब जो लोग नॉर्थ कोरिया से भाग के इधर आ जाते हैं, क्योंकि उसके बाद उस डॉक्टर ने एक आर्टिकल भी लिखा था फिर दिखाते हैं जुनू और अटॉर्नी कुन बैठे होते हैं और वहाँ पे दोनों काफ़ी ज़्यादा ड्रंक ही थे और जुनू जुनू मिनवू से पूछता है कि मुझे एक पसंद है बट मैं उसको ऐसे दिखाना चाह रहा हूँ कि वो मुझे पसंद नहीं है, तो मैं क्या करूँ। अटॉर्नी कुन कहते हैं कि तुम तो हैनबेडा लॉ फर्म के सबसे ज़्यादा पॉपुलर गाय हो, तुम्हें तो सब कोई पसंद करता है। अगर बहुत सारी लड़की हैं जो तुझे पसंद है तो सबको अपने ऐसे वन टू थ्री नंबर दे दे और हर एक को डेट करके पता कर ले। मगर उसकी बात सुन के जुनू को काफ़ी गुस्सा आ जाता है और दोनों काफ़ी ड्रंक ही थे तो दोनों ऐसे ही पड़ जाते हैं और अटॉर्नी को कहने भी लगते हैं कि मुझे बता तो सही कौन है, तभी तो मैं तेरी कुछ हेल्प कर पाऊँगा। नेक्स्ट डे दिखाते हैं जुनू, चोई सियोन और young woo तीनों उस लेडी के घर पे जाते हैं जो रोबरी के टाइम पे घायल हो गई थी। और जब वो वहाँ पे पहुँचते हैं तो वहाँ पे उस लेडी की पिटाई हो रही होती है। तो वहाँ की लैंड लेडी उनको बताती है कि ऐसा पिछले पाँच सालों से ही हो रहा है, वो अपनी पत्नी को बहुत मारता रहता है और मैं हर बार पुलिस को फ़ोन करती हूँ। कोर्ट में चोई सियोन जब विक्टिम से क्वेश्चंस करती है उसकी इंजरीज़ के बारे में, बट वो कोई भी प्रॉपर आंसर नहीं देती और बाद में तो वो बिल्कुल मना ही कर देती है कि उसे याद ही नहीं है कि पाँच साल हो गए हैं इस बात को और मुझे कुछ याद ही नहीं रहा। इसे सुन के हैंग सिम बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाती है और वो वहीं पे खड़ी हो जाती है। तो जज डिसाइड करता है कि ये दोनों एक साथ कोर्ट रूम में नहीं रहेंगी। और ये भी दिखाते हैं अटॉर्नी क्विन ने चोई सियोन को बता दिया था कि जुनू तुम्हें लाइक करता है, मगर अटॉर्नी क्विन को ऐसा लग रहा था कि जुनू चोई सियोन को पसंद करता है, बट ऐसा था नहीं। और चोई सियोन ये सुन के काफ़ी खुशी हो जाती है, उसको तो जुनू पसंद ही था। और एक सीन पे आके अटॉर्नी क्विन young woo से कह रहे होते हैं, जब चोई सी यून और जुनू एक साथ खड़े थे वो कुछ डिस्कस कर रहे थे, तो अटॉर्नी क्विन young woo से कहते हैं कि देखा इनकी जोड़ी कितनी अच्छी लग रही है, तुम्हें नहीं लगता कि जुनू चोई सी यून को पसंद करता है? और young woo उनको देखती रहती है। कोर्ट में थोड़े ब्रेक के बाद दिखाते हैं young woo उस डॉक्टर से क्वेश्चनिंग करती है, उसने विक्टिम की इंजरीज़ के ऊपर रिपोर्ट लिखी थी, बट वो डॉक्टर काफ़ी हद तक नॉर्थ कोरियन डिफेक्टर्स के ख़िलाफ़ था, उनके अगेंस्ट था। तो पहले तो वो कुछ बोल नहीं रहा था, मगर जब young woo उसके सामने वो आर्टिकल प्रेजेंट करती है तो फिर डॉक्टर बाद में अपनी सारी फीलिंग्स बोल ही देता है नॉर्थ कोरियन डिफेक्टर्स के ख़िलाफ़ कि कैसे वो हमारे देश में कोई टैक्स तो देते नहीं है, फिर उनको हम सेम क्यों ट्रीट करें और वगैरह वगैरह। इससे ये प्रूव हो जाता है कि डॉक्टर बायस था और ज्यूरी उनकी साइड हो जाती है। मगर हैनबेडा लॉ फर्म में अटॉर्नी जुंग के पास आके एक दूसरा अटॉर्नी काफ़ी ज़्यादा चिल्लाने लगता है कि तुमने उस डॉक्टर को क्यों विटनेस स्टैंड में खड़ा किया था, वो ग्रुप ऑफ राइटियस डॉक्टर का एग्जीक्यूटिव था, वो हमारी इस फर्म का एक बहुत बड़ा क्लाइंट था और तुम्हारी वजह से हमारे बिलियंस लॉस्ट हो गए हैं। उसके बाद अटॉर्नी जुंग young woo और चोई सी उनसे कहते हैं कि ये सारी बातें तुम मुझ पे छोड़ दो, तुम बस अपने केस पे ध्यान दो। young woo और चोई सी यून हाइन सिम की बेटी को उससे मिलाने लेके जाते हैं और वहाँ पे उन दोनों को आपस में देख के young woo को अपनी मदर की याद आ जाती है। वो पुराने सीन याद करती है जब वो अपने पापा से पूछती थी कि मेरी मॉम क्यों नहीं है, मैं अकेली क्यों हूँ। नेक्स्ट डे कोर्ट में young woo ये प्रूव करती है कि नॉर्थ कोरियन लॉ ये कहता है कि जब तुम अपने ही सामान लेने जा रहे हो तो वो रॉबरी काउंट नहीं होता है और साउथ कोरिया में ये काफ़ी हद तक पनिशेबल लॉ है। तो हमारी डिफेंडेंट क्योंकि काफ़ी टाइम तक नॉर्थ कोरिया में ही थी, वो थोड़े टाइम पहले ही इधर आई हैं, तो उनको इस वाले लॉ के बारे में कुछ ज़्यादा पता नहीं था। उन्होंने नॉर्थ कोरिया के हिसाब से ही सोचा, इसलिए उन्होंने ऐसी हरकतें की। मगर young woo का पूरा आर्ग्यूमेंट काफ़ी ज़्यादा कन्विंसिंग था, सब बहुत कन्विंस हो रहे थे। मगर फिर जज जब हाइंग सिम से खुद ही पूछ लेते हैं कि तुम बताओ क्या यही बात थी, हाइंग सिम जवाब तो देती है मगर वो जवाब ऐसा होता है जो उसके पक्ष में नहीं था। इसके बाद ज्यूरी डिसाइड करने चला जाता है कि क्या डिसीज़न होने वाला है। बट young woo अब भी लगी पड़ी थी कि कैसे भी करके ये जो वर्डिक्ट है ये हमारी क्लाइंट के पक्ष में हो। वो जज के पीछे पीछे चली जाती है, जज से काफ़ी प्ली करती है कि कैसे वो औरत एक बहुत अच्छी मदर है, वो सही करना चाह रही थी। काफ़ी सारे ऐसी सजेशंस दे रही होती है कि प्लीज़ आप फिर से हियरिंग स्टार्ट कर लो प्लीज़, काफ़ी उनसे प्लीड कर रही होती है, मगर जज उन दोनों को वहाँ से भेज देता है। फिर दिखाते हैं वर्डिक्ट आती है। ज्यूरी ने डिसाइड किया था कि चार साल की सज़ा मिलेगी, मगर जज जब जज सेंटेंस सुनाते हैं तो वो कहते हैं तीन साल का तो प्रोबेशन पीरियड होगा और एट्टी आवर्स की कम्युनिटी सर्विस होगी। इस रीज़न से क्योंकि उसने अपना क्राइम खुद ही कन्फेस किया था, वो पुलिस के पास खुद ही आई थी। और इसे सुन के young woo चोइसियन बहुत ज़्यादा सरप्राइज़ हो जाते हैं। उन्हें लगता है हम कितने पागल हैं, हम इतनी बड़ी बात भूल गए कि उसने खुद जाके कन्फेस किया था तो उसको कुछ छूट मिलती। बाद में दिखाते हैं चोइसियन young woo को अपने साथ ले जाती है शॉपिंग कराने, और वहाँ पर टेसन लॉ फर्म की सीईओ टेसुमी भी होती हैं और वो एक माँ बेटी को शॉपिंग करते हुए देखती है और वो भी वहाँ पे अगर कोई शूज़ वगैरह ठीक से नहीं था तो उसको एकदम से ठीक कर रही होती है। और young woo भी वहाँ पे यही काम कर रही थी, सब कपड़े वपड़े ठीक करने का। दोनों आसपास से तो गुजरते हैं मगर मिलते नहीं हैं। और इस तरीके से ये एपिसोड फिनिश हो जाता है। अगर आपको ये पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें and bye bye till next video.